दोस्तो आज हम सोना में आ चुके हैं सापकी नांगली में और जिस पहाड़ पे हम चड़ रहे हैं सोना के इस पहाड़ पे इस पे चड़ने का एक खास मक्सद है हमारे 14-15 साल के युवा साथी यश है जो यहां 40 गायों के खाने और पीने का बंदोबस्त करते हैं तो अक्सर जब यहां सुखा पढ़ जाता है तो उन्हें पानी के दिक्कत होती है उसी पानी के दिक्कत को सुलजाने के लिए यश की मदद के लिए आथ सेव रावली की टीम है आई है जो एक जोहर विक्सित करना चाहती है यहां ताकि उन 40 गायों के इलावा जो अलग जीव जनतु ह उनके खाने पीने की विवस्ता भी सुनिश्य की जा सके सुनहेरे वन में तो आईए दोस्त देखते हैं वो लोकेशन क्या है यह कलोंजा का पेड़ है तो इसमें काफी अच्छे फल आते हैं यह भी खाने के यूज में लिए जाते हैं और चटनी वगएरा जो अपना देश है अभी है दिन के एक सवा बज़ रहे हैं अभी एक वज़ी के आसपास टाइम है और स्री वरावली की टीम सांप की नंगली सोना में एक जगा है एक पहाड़ है वहां पर हम लोग इस वक्त एक पहाड़ पर चड़ रहे हैं इतनी तेज धूप में और हमारे कुछ साथिया जो की हमारे पीछे आ रहे हैं और कुछ साथी जो आगे निकल चुगे हैं तो हमारा जो तार्गेट है वो यहां पर एक जोहड बनाने का है तो उसी को हम देखने जा रहे हैं कि कहा है वो जोहड जोसे वरावली की टीम जिस पर कुछ काम करेगी तो इसमें जैसे कोई ग्वालिया नीचे से कुछ खाकी कर कम दी आए तो इसका प्फल खा सकता है वो खाने की पूर्ती करता है इतना अच्य प्फल लगता है मेठा और खारापन रहता है तो यह टोट लगता है देशी टाइप में जो देशी कीकर रहती तो यह उसी पीछे पीछे भी वह यह है वो थैरिक आए उससे पीछे यह मेरे फर्स में है यह यह तो होगा है लगबग धाई-दीन किलोमेटर चलने के बाद में फाइनली हम लोग पहुंच गया है जो पीछे हम देखने है यह वो जोहर जिसमें अभी भी काफी सारा पानी बचा हुआ तो सेव अरावली टीम का जो उद्देश रहेगा वो यह रहेगा कि यह पानी जादा से ज्यादा हम लोग यहां पे इस जोहर में स्टोर कर सकें ताकि जो यहां के जीव जंतु हैं पक्षी हैं जानवर हैं वो इस पानी को फिर जो अभी जून की गर्मी है जो लाई की गर् जिसको विक्सित किया जा रहा है विक्सित किये जानी कि क्या वज़े हो सकती है और गाउं के लिए जंगल के लिए जोहर क्यों जरूरी है यह गाउं के ही इंसान से जानते हैं कि उनके लिए इस जोहर के इंपोर्टेंस क्या है और इस एको सिस्टम में इस जंगल के अंदर यहां पर पानी काफी कम संख्या में रह जाता है तो प्यास की वज़े से काफी प्राणी मर जाते हैं इसलिए हम चाहते हैं कि हमारा थोड़ा और बड़ा गहरा हो जाए जो इसमें पानी गर्मियों और सर्जियों में भी ठेहरा रहे दोस्त जब आप क्लास 9 में थे तो आप क कभी सोचा था क्या आपने कभी सोचा था कि मेरे इलावा मेरे जीवन में बाकी लोग बाकी लोग छोड़िये पूरा परियावनन मेरे लें इंपोर्टेंट है मेरे साथ एक शक्स है आज यश जो सोना गाउं के सापकी नंगली दिलित से हैं और इन्हों ने यहां पर पूरे बंडे जीवन का कारोभार अपने कंधों पर उठा रहा है और ये चोंच बताएं यार मैंने सुना ऊप और ओपर आके कंचे वगारा खिलते हैं लट्कू चलाते हैं क्या पर रहते में गायों पर रहते हैं तो गॉयों के साथ क्या आicientगर ते अप दोस्तों चालिस गायों को संभालना यकीन मानिये असान काम नहीं है और मेरे घर में दो बहसे थी और दो लोग उन दो वहस honeymoon को संभालने के लिए छालीज गायों को संभालने के लिए अकिला यश्ज यश्ज यह आपके अंदर का से आई क्या आई कि आपको जंगल में जा करना है और जंगल में रहते हुए तीन-चार दिन रहते हुए तीन-चार दिन बाद अपने घर जाना है और उसी टाइम पिरेड में जब आप जंगल के अंदर हो तो आपको गायों की सेवा करनी है तो यह 40 गायों का जिम्मा आपने क्यों सोचा कि आपको लेना चाहिए ऐसी क्या ची पीने को मिलता है तो अरे वागा से रोटी आ जाती और गायों का दूख पी लेते हैं उसके लावा तो आपको बैड वगर नीच यह ता खोई एसी कूलर शाम को यहां चल जाए जिसमें आप सो सके आराम से नीद कर सके तेंद वे वगर डिस्टब नहीं करते हैं आपको बाच बड़ा दी जाती है और उससे वह आते हैं तो दोस्तों यह मिठ है यह ब्रह्म है यह ब्रांती है कि जब हम जंगल के अंदर होते हैं तो हमें अकेले नहीं जाना चाहिए वहां पर तेंद वे शिकार कर लेंगे या कुछ होल खाली ममें एक स्कूल को लेके आये और व अभी तक हमने सोलो जोल बना चुके हैं और एक और नया जोल बनाने के लाजन यहां पर लाएंगे इसको हम गहरा करेंगे इसमें चेकनी मिटी डालके इसको अगले एक दो महिने कंदर सुन नया जोल बनाके चाहलो करनेंगे झाला करेंगे